Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ukpsc और यूके ट्रिपल एस सी में आए हुए कुछ इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि फॉरेस्ट गार्ड और पटवारी, लेखपाल एवं पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वह एकजुट करने में सफल रहा, उनका राज्य गढ़वाल नाम से जाना जाने लगा, वो कौन था? ऑप्शन ए है जगतपाल, सुंदरपाल, अजयपाल, कनकपाल। तो option number C is your right answer, Ajaypal है वह, यानी अजयपाल एकजुट करने में सफल रहा किसको? जनता को, और उस, उसके राज्य का नाम गढ़वाल नाम से जाना जाने लगा। अगला एमसीक्यू है, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? 22 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस, 24 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस, तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस और 23 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस। Option number B is right answer. Tehri राज्य प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को हुई। अगला एमसीक्यू है, किस गढ़वाल नरेश ने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था? Option number A Balbhadra Shah, Fatehpati Shah, Man Shah, Pradeep Shah. तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है फतेहपति शाह। फतेहपति शाह यानी गढ़वाल का नरेश था, उसने गुरु राम राय को आश्रय प्रदान किया था। अगला एमसीक्यू है, टिहरी रियासत में किस शासक ने अपने नाम से शहर की स्थापना की परंपरा शुरू की थी? नरेंद्र शाह ने, कीर्ति शाह ने, प्रताप शाह ने और सुदर्शन शाह ने। तो आपका जो सही आंसर है वो है option number C, Pratap Shah ने। प्रताप शाह ने टिहरी रियासत में अपने नाम से शहर की स्थापना की परंपरा शुरू की थी। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल के किस शासक ने सर्वप्रथम अपने नाम के आगे शाह की उपाधि लगाई थी? ये एमसीक्यू पूछा गया था कनिष्क कनिष्क सहायक 2019 में। और ऑप्शन नंबर ए है बलभद्र शाह, सुदर्शन शाह, मान शाह और महीपत शाह। तो इसमें जो सही आंसर है वो है option number A Balbhadra Shah. अगला एमसीक्यू है, किस परमार शासक ने टिहरी राज्य में अंग्रेजी शिक्षा की नींव रखी थी? कीर्ति शाह ने, प्रताप शाह ने, मान शाह ने और महीपत शाह ने। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है option number B Pratap Shah ने। अगला है, जहांगीर नामा के अनुसार गढ़वाल के किस शासक को मुगल शासक जहांगीर ने हाथी घोड़े उपहार स्वरूप दिए थे? तो इसमें जो ऑप्शन दिए हैं वो हैं महीपति शाह, फतेह शाह, श्याम शाह और पृथ्वीपति शाह। तो आपके इसमें जो सही आंसर है वो है श्याम शाह। ये वीडियो 2018 में पूछा गया था। अगला एमसीक्यू है, परमार वंश के शासकों का सही क्रम है। जैसे ऑप्शन नंबर एक पे दिया है महीपति शाह, ललित शाह, उसके बाद पृथ्वीपति शाह, तो ऑप्शन फोर पे है फतेह शाह। यानी ये सही है, ये वाला सीक्वेंस सही है, या जैसे एक तीन चार दो, एक तीन और चार दो, या ऑप्शन नंबर बी है एक दो तीन चार, यानी एक दो तीन चार, तो ये रॉन्ग है। इन सभी को आप रीड कर सकते हैं। बाकी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। पहले महीपति शाह, उसके बाद पृथ्वीपति शाह, उसके बाद फतेह शाह और उनके बाद ललित शाह। तो option number A is right answer. और अगला एमसीक्यू यहाँ पे दिया है, निम्न में से कौन सा बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं है? बधानगढ़, देवलगढ़, चांदपुरगढ़ और ध्यूनीगढ़। तो ऑप्शन नंबर जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी ध्यूनीगढ़। ये बावन गढ़ों में सम्मिलित हैं, बधानगढ़, देवलगढ़, चांदपुरगढ़ और ध्यूनीगढ़ नहीं है। ये क्वेश्चन वीडियो एग्जाम में पूछा गया था 2018 में। अगला एमसीक्यू है, मुगल राजकुमार सुलेमान शिकोह ने किस परमार शासक के यहाँ शरण ली थी? ये क्वेश्चन है वीडियो 2018 का। सुदर्शन शाह, पृथ्वीपति शाह, श्याम शाह और महीपति शाह। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है पृथ्वीपति शाह। अगला है, श्रीनगर स्थित अजयपाल का राजभवन किस वर्ष भूकंप से क्षतिग्रस्त हो गया था? तो 1803 में, 1814, 1903 और 1914 में। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है 1803 ईस्वी में। अगला एमसीक्यू है, चैतो एवं माणको चित्रकार किस शासक के दरबार में आश्रित थे? Fateh Shah, Sudarshan Shah, Shyam Shah, Kirti Shah. Option number B आपका इसमें सही आंसर है सुदर्शन शाह। अगला है, पंवाटा के निकट भंगाड़ी नामक स्थान में फतेह शाह का युद्ध किसके साथ हुआ था? ऑप्शन ए है मेदिनी प्रकाश, बी है हरगोविंद सिंह, सी है गुरु गोविंद सिंह, डी है Baz Bahadur Chand. Option number C आपका इसमें सही आंसर है गुरु गोविंद सिंह। अगला एमसीक्यू है, पंवार वंश के पचपनवें राजा कौन थे? प्रताप शाह, सुदर्शन शाह, प्रद्युम्न शाह और कोई नहीं। तो पंवार वंश का जो पचपनवा राजा था वो था Sudarshan Shah. Option number B is right answer. ये समाज कल्याण अधिकारी 2018 में पूछा गया था।
अगला एमसीक्यू है, प्रदीप शाह किस वर्ष गद्दी पर बैठे थे? 1708 में, 1712 में, 1717 में और 1772 में। तो वो बैठा था गद्दी पे 1712 में, ऑप्शन सॉरी 1717 में। Option number C is right answer. अगला एमसीक्यू है, टिहरी रियासत में पौण टूटी क्या था? भूमि कर था, मनोरंजन कर था या आयात निर्यात कर था या सभी थे? तो वो था आयात निर्यात कर। Option number C is right answer. अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड के इतिहास में नाक कटी रानी के नाम से जानी जाती है। ये एग्ज़ाम बार बार पूछा जाता है और कई बार मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था, तो पढ़ ले लेते हैं फिर भी। महारानी गुलेरिया, महारानी कर्णावती, महारानी खनेती और कोई नहीं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, महारानी कर्णावती। उत्तराखंड के इतिहास में नाकटी के नाम से जो रानी जा, जानी जाती है वो है रानी कर्णावती। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल में किस वंश का शासन सबसे अधिक रहा है? कटोर राजवंश या कत्यूरी वंश, पंवार वंश और पाल वंश। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है पंवार वंश। गढ़वाल में सबसे ज़्यादा शासन करने वाली जो जो वंश था वो था पंवार वंश। अगला एमसीक्यू है, अंग्रेजों ने कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि दी थी। भवानी शाह को, प्रताप शाह को, कीर्ति शाह को या नरेंद्र शाह को। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है कीर्ति शाह को। अगला एमसीक्यू है इसमें, गुलदस्त त्वारित ई कोह टिहरी गढ़वाल नामक पुस्तक के लेखक हैं, यानी कौन हैं? मुकुंदी लाल, प्रताप शाह, मियाँ प्रेम सिंह और कीर्ति शाह। तो इसमें जो सही आंसर है आपका वो है Miyan Prem Singh. Option number C is your right answer. और अगला एमसीक्यू है, सन 1930 में टिहरी रियासत में राजा राज्य प्रतिनिधि सभा की स्थापना किसने की थी? सुदर्शन शाह ने, मानवेंद्र शाह ने या नरेंद्र शाह ने और कीर्ति शाह ने। आपके इसमें जो सही आंसर है वो है नरेंद्र शाह ने। Option number D is right answer.